हेलो एवरीवन, Uttar Pradesh राज्य विशेष के समसामयिक वार्षिकांक घटनाक्रम में आज हम यहाँ पर मार्च 2021 से लेकर के अप्रैल 2022 तक के यहाँ पर 14 महीने के करंट अफेयर्स को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आप सभी मेरे साथ यहाँ पर जुड़े रहिएगा, सारी चीज़ों को हम एक एक करके इसमें डिस्कस करेंगे। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो यहाँ पर महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए, योजनाएं संचालित की गई, कार्यक्रमों का आयोजन हुआ, महोत्सव हुए, विभिन्न पुरस्कार, पुस्तकें और अन्य प्रकार के यहाँ पे घटनाक्रमों को लेकर हम इसमें डिस्कस करेंगे। ऐसे विषयों को यहाँ पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि आपके UPPSC के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं एज ए क्वेश्चन के रूप में। 12 जून को एग्जाम है और इससे पहले यहाँ पे दो हफ्ते पहले ही आपको वीडियो मिल रहा है, तो आप यहाँ पर अच्छे से इस वीडियो को कई बार देख करके उत्तर प्रदेश से राज्य विशेष को लेकर सभी प्रकार के घटनाक्रमों को अच्छे से रिवीजन कर लीजिएगा। चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं और अपना टॉपिक यहाँ पर पढ़ना शुरू करते हैं। आपको अगले यहाँ पर डेढ़ घंटे मेरे साथ बने रहना है और हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य विशेष को लेकर सभी प्रकार की घटनाओं को एक एक करके समझते चलेंगे। देखिए ध्यान से सुनना है क्योंकि चीज़ें आपको बोर्ड पर जो लिखी हुई हैं वो दिखाई नहीं दे रही होंगी, इसलिए यहाँ पर आपको सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करना है सुनने पर, क्या बताया जा रहा है और क्या सुना, सुनने को मिल रहा है, क्या घटनाक्रम है, कौन सी योजनाएं हैं। आप एक काम ये भी कर सकते हैं, थोड़ा सा एक्टिव रह सकते हैं। एक्टिव रहने के दौरान आप एक पेपर पेन लेकर के चीज़ों को नोट डाउन भी कर सकते हैं, अर्थात कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर बनाई जा रही हैं, या इस वीडियो का आप एक नोट्स भी बना सकते हैं। इस नोट्स को बना लेने के बाद आप अपने स्तर पर इसका क्विक रिवीजन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप इस वीडियो को एक बार अच्छे से सुन करके इसके नोट्स बना करके अगले दो हफ्ते में इसका यूपी विशेष को लेकर आप एक अच्छे से इसका रिवीजन कर सकते हैं। तो I hope आप यहाँ पर मेरी बातों को समझ रहे होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक एक करके टॉपिक को मैं आपको बताता चलता हूं और आप इसे एक एक करके सुनते और समझते चलिए, और हो सके तो इसके नोट्स भी बनाइए। देखिए पहला यहाँ पे टॉपिक है पहली रैपिड रेल। ठीक है, पहली रैपिड रेल कहां से कहां के लिए बनाई जा रही है, किन किन क्षेत्रों को ये जोड़ेगी। तो यहां पर देखिए दिल्ली मेरठ कॉरिडोर के लिए भारत की पहली रैपिड रेल का यहाँ पे अनावरण मार्च 2022 में regional rapid transit system train के रूप में यहां पर किया जा रहा है। ये कॉरिडोर जो है दिल्ली, गाजियाबाद और मेरठ को जोड़ेगा, अर्थात दिल्ली से स्टार्ट होगा, गाजियाबाद से होते हुए ये मेरठ तक को यहाँ पर ये कॉरिडोर कनेक्ट करेगा। टोटल देखा जाए तो ये महा बयासी किलोमीटर का एरिया, अर्थात बयासी किलोमीटर इसका जो इस ट्रेन का यहाँ पर कह सकते हैं कॉरिडोर है, ये 82 किलोमीटर लंबा है और दिल्ली से गाजियाबाद तक की इस बयासी किलोमीटर के सफ़र को इस सिस्टम के माध्यम से यहाँ पर आप 55 मिनट में तय कर सकते हैं। इस ट्रेन में क्षेत्रीय कॉरिडोर पर बिजनेस या प्रीमियम कोच लगाने वाली एक तरीके की पहली ट्रांजिट यहाँ पर रैपिड रेल है, इसको भी यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये हमारा पहला टॉपिक। दूसरा क्या है, दूसरा टॉपिक है स्कूल चलो अभियान। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यहाँ पर प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों में 100% नामांकन सुनिश्चित करने के लिए 4 अप्रैल 2022 को श्रावस्ती जिले में प्रारंभ किया गया। राज्य में अगर देखा जाए तो श्रावस्ती जिला जो है वो सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला भी है। इस तरह की योजनाओं में देखिए क्वेश्चन आपको जो पूछे जाते हैं वन लाइनर के रूप में, आपको किस जिले से प्रारंभ किया जा रहा है या किस प्रकार के उद्देश्यों को यहाँ पर ये पूरा करने के लिए योजना है, ठीक है, कब प्रारंभ की जा रही है, तो यहाँ पर ऐसे फैक्ट को हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। स्कूल चलो अभियान के बाद अगला टॉपिक है सरस्वती सम्मान। कई बार पुरस्कारों को लेकर भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो 2021 के लिए सरस्वती सम्मान की घोषणा 2022 में यहाँ पर की गई। सरस्वती सम्मान 2021 प्रदान किया गया कवि व साहित्यकार प्रोफेसर रामदरस मिश्र को, और किस लिए प्रदान किया गया तो उनकी कविताओं के संग्रह मैं तो यहाँ हूं के लिए उनको ये पुरस्कृत किया गया है। सरस्वती सम्मान में एक प्रशस्ति पत्र, एक पट्टिका और 15 लाख रुपए नगद पुरस्कार दिए जाते हैं। सरस्वती सम्मान को प्रारंभ किया गया, अर्थात ये पुरस्कार प्रदान किया जाने लगा 1991 से स्टार्ट किया गया था और यहाँ पर 2021 का सम्मान यहाँ पर दिया गया है, जिसके रूप में यहाँ पर 15 लाख रुपए, एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका प्रदान की गई है। अगला यहाँ पे है शीर्ष सब्जी उत्पादन को लेकर डेटा यहाँ पे जारी किया गया और इस डेटा में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश का क्या स्थान रहा ये आपको ध्यान रखना है। शीर्ष सब्जी उत्पादन 2021-22 के फसल वर्ष जुलाई जून में उत्तर प्रदेश में सब्जियों का उत्पादन उनतीस, उनतीस दशमलव पांच आठ मिलियन टन रहा। पश्चिम बंगाल को प्रतिस्थापित करके उत्तर प्रदेश सबसे या सर्वाधिक यहाँ पे सब्जी उत्पादक वाला राज्य बन गया। इसके साथ ही साथ मध्य प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र जैसे अन्य यहाँ पे सब्जी उत्पादक प्रमुख राष्ट्र हैं। कई बार फलों के उत्पादक राष्ट्रों को लेकर भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आंध्र प्रदेश शीर्ष फल उत्पादक राज्य है और उत्तर प्रदेश शीर्ष यहाँ पे सब्जी उत्पादक यहाँ पे राज्य है। अगला टॉपिक यहाँ पे मेडिकल कॉलेज को लेकर है। उत्तर प्रदेश में कुछ और मेडिकल कॉलेजों को खोले जाने की बात कही गई है। मेडिकल कॉलेजों में देखा जाए तो यहाँ पे सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल के आधार पर राज्य सरकार ने 2024 तक महाराजगंज और संभल जिले में मेडिकल कॉलेज स्थापित करने का निर्णय लिया है। तो दो और जिलों में यहाँ पर ध्यान रखिएगा, 2022 में दो और जिलों में यहाँ पर मेडिकल कॉलेज यहाँ पे स्थापित करने का घोषणा कर दी गई है। कौन-कौन से? तो महाराजगंज और संभल में।
अगला टॉपिक इसमें है राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक यहाँ पे जारी किया गया है। तो राज्य ऊर्जा जलवायु सूचकांक में यूपी का क्या स्कोर रहा है, क्या स्थान रहा है, इसको देखिए। उत्तर प्रदेश की जो रैंक है ध्यान रखिएगा, राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में उत्तर प्रदेश का स्थान रहा है तेरह, अर्थात तेरहवीं रैंक रही है और टोटल जो इनको स्कोर यहाँ पे प्राप्त हुआ है वो है इकतालीस, ठीक है, इकतालीस यहाँ पे इन्होंने स्कोर किया है और तेरहवां इनका स्थान रहा है। सूचकांक जो है 2019-20 के आंकड़ों पर आधारित है और कई बार इस प्रकार के सूचकांकों में क्या मानक रहे हैं ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहां पर छह मानक हैं, ठीक है, इस सूचकांक के कितने मानक हैं? छह मानक हैं। कौन कौन से? पहला है डिस्कॉम का प्रदर्शन, दूसरा है ऊर्जा दक्षता, तीसरा है पर्यावरणीय स्थिरता, चौथा है स्वच्छ ऊर्जा पहल, पांचवा है नई पहल तथा पहुंच और छठा है वहनीयता एवं विश्वसनीयता। तो इन छह मानकों के आधार पर राज्यों को यहां पर रैंक प्रदान की गई। यूपी के बारे में हमें क्योंकि ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश राज्य विशेष के बारे में हमें पढ़ रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश का इसमें स्थान कौन सा रहा है? तेरहवां और स्कोर रहा है इकतालीस राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में। अगला टॉपिक है अमृत सरोवर। देखिए यहाँ पे अमृत महोत्सव, आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर यहाँ पे अमृत सरोवर को बनाने का यहाँ पे निर्णय लिया गया है और इसी के तहत यहाँ पर देखिए उप मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रयास से रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई में भारत का पहला अमृत सरोवर बनकर तैयार हुआ है। कहां पे? तो ध्यान रखिएगा, रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई में। अमृत सरोवर पहल के तहत 75 जल निकायों को विकसित और पुनर्जीवित यहां पर किया जाएगा। अगला टॉपिक है घर घर दस्तक अभियान। क्या है यह अभियान, किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, आ, किस टॉपिक से जुड़ा हुआ है, क्या इसके अंतर्गत किया जाएगा? तो घर घर दस्तक अभियान संचारी रोगों पर प्रभावी नियंत्रण के लिए उत्तर प्रदेश में आशा वर्कर्स घर घर जाकर संचारी रोग से ग्रस्त मरीजों की पहचान कर लोगों को बचाव व नियंत्रण उपायों के बारे में जागरूक करेंगी। साथ ही साथ यहाँ पर ऐसे लोगों को जो कि यहाँ पर आ, बीमार हैं या बहुत ज़्यादा बीमार हैं, उन्हें अस्पतालों में भर्ती कराने का भी काम इनके द्वारा किया जाएगा। तो घर घर दस्तक अभियान किससे रिलेटेड है? संचारी रोगों के नियंत्रण को लेकर आशा वर्कर्स के द्वारा यहाँ पे घर घर जाकर इसका पता लगाना, लोगों को जागरूक करना। अगला है हाथी रिजर्व। तो यूपी को अपना पहला हाथी रिजर्व मिल रहा है। कहां मिल रहा है, किस एरिया को मिलाकर बनाया जा रहा है, इसको यहां पे ध्यान दीजिएगा। केंद्रीय वन मंत्रालय के द्वारा उत्तर प्रदेश के पहले हाथी रिजर्व को मंजूरी प्रदान की गई है। अब यहां पर देखिए, यह उत्तर प्रदेश के तराई इलाके को मिला करके, साथ ही साथ इसमें दुधवा टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व को मिला करके यहां पर बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश का पहला तराई एलिफेंट रिजर्व। एक चीज और यहां पे ध्यान रखिएगा, जो दुधवा टाइगर रिजर्व है, यूपी का अकेला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें अगर देखा जाए तो चार अलग-अलग आप जंगली जानवरों को यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि संरक्षण प्रदान करने वाला बन गया है। कौन-कौन से हैं इसमें? तो दुधवा टाइगर रिजर्व यूपी का अकेला राष्ट्रीय उद्यान होगा जिसमें बाघ, एक सींग वाले गैंडे, एशियाई हाथी और बारह सिंघा की रक्षा व संरक्षण का कार्य किया जाएगा। हाथी के लिए यहाँ पर इसे फाइनली ऐड कर दिया गया है। यूपी का अपना पहला तराई एलिफेंट रिजर्व यहाँ पर मिल रहा है, एक हाथी रिजर्व इसे मिल रहा है और इसमें तराई के भाग को पीलीभीत टाइगर रिजर्व और दुधवा टाइगर रिजर्व को मिलाकर बनाया जाएगा। अगला टॉपिक है राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र। ठीक है, कहां बनाया जा रहा है यूपी में? तो 19 अप्रैल 2022 तक लखनऊ में राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र की स्थापना को मंजूरी प्रदान की गई और देश भर में कुल 6 में से एक केंद्र यहां पर लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। लखनऊ में इसे सरोजनी नगर में 2.5 एकड़ जमीन का अधिग्रहण करके वहां पर बनाए जाने का निर्णय लिया गया है। अगला है प्रयागराज जंक्शन, यहां पर क्यों चर्चा का विषय रहा है? तो देखिए, उत्तर मध्य रेलवे यानी एनसीआर के सड़सठवें रेलवे सप्ताह समारोह में प्रयागराज जंक्शन को 16वीं शील्ड यहां पर प्रदान की गई है सर्वोत्तम स्टेशन के प्रमाण पत्र के रूप में। अर्थात कि यहां पर उत्तर मध्य रेलवे का जो सर्वश्रेष्ठ स्टेशन यहां पर का दर्जा प्रदान किया गया है वो किसे? प्रयागराज जंक्शन को यहां पे प्रोवाइड कराया गया है या प्रदान यहां पे किया गया है। और साथ ही साथ यहां पर देखिए 155 रेल कर्मियों को भी यहां पर पुरस्कृत किया गया। अगला है उत्तर प्रदेश में जमीन पैमाइश को लेकर एक नई तकनीक लागू की जा रही है। क्या है यह तकनीकी? योगी सरकार ने जमीन की पैमाइश इलेक्ट्रॉनिक टोटल स्टेशन से कराएगी। इसके तहत यूपी के सभी तहसीलों में पांच-पांच मशीनें रखी जाएंगी और ईटीएस, इसका शॉर्ट फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक टोटल मशीन का, ईटीएस से निकलने वाली किरणें जमीन की यहां पर नपाई करेंगी। तो ध्यान रखिएगा, यहां पर जमीन की पैमाइश की नई तकनीक है ईटीएस यानी कि इलेक्ट्रॉनिक टोटल स्टेशन, जिससे निकलने वाली किरणों के माध्यम से भूमि की पैमाइश की जाएगी। अगला है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना। 2021 में योजना के क्रियान्वयन में वाराणसी पहले स्थान पर रहा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री स्वनिधि का योजना में पहला स्थान यहाँ पे वाराणसी को मिला है और वाराणसी के डीएम कौशल राज शर्मा को इसके लिए पुरस्कृत किया गया। इस योजना में छोटे दुकानदारों, ठेला पटरियों वालों को सस्ती दर पर 10,000 का कर्ज यहाँ पर देने की सुविधा है, जिसके लिए किसी भी प्रकार की गारंटी की जरूरत नहीं होती है। तो कोविड नाइन्टीन के दौरान क्योंकि ठेला पटरियों वालों को सबसे ज्यादा एक दिक्कत हुई थी, उस दौरान यहाँ पर इस योजना को लागू करने में वाराणसी सबसे बेहतर जिले के रूप में उन्होंने कार्य किया और इसके लिए यहाँ पे ये पुरस्कार इन्हें प्रोवाइड किया गया है।
अगला है ताज महोत्सव। क्या है ताज महोत्सव? कला, शिल्प व संस्कृति के 10 दिवसीय उत्सव का उद्घाटन 20 मार्च 2022 को आगरा के शिल्प ग्राम में हुआ। ताज महोत्सव की इस वर्ष की विषय वस्तु या जिसे हम थीम कहते हैं क्या थी? आजादी के अमृत महोत्सव के संग ताज महोत्सव के रंग। इसमें कश्मीर, वाराणसी, पश्चिम बंगाल, पंजाब, छत्तीसगढ़ कई राज्यों के कलाकारों ने अपनी अपनी यहाँ पे कृतियों का प्रदर्शन भी किया। अगला टॉपिक है योगी आदित्यनाथ बने हैं दूसरी बार मुख्यमंत्री, क्योंकि इसी वर्ष हुए थे चुनाव और उसके बाद यहाँ पर यूपी को पांच साल के लिए यहाँ पर दोबारा से योगी आदित्यनाथ को एक बार फिर से मुख्यमंत्री के रूप में चुन लिया गया है। तो 25 मार्च 2022 को लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी के इकाना स्टेडियम में दूसरे कार्यकाल के लिए सीएम की यहाँ पर शपथ ली है योगी आदित्यनाथ ने। साथ ही ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य को उप मुख्यमंत्री के रूप में इनके द्वारा शपथ ली गई। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं और इन्होंने 18 कैबिनेट मंत्रियों सहित 34 मंत्रियों को शपथ साथ ही साथ दिलाई है। देखा जाए तो योगी आदित्यनाथ 33वें मुख्यमंत्री के रूप में लगातार इन्हें दूसरा कार्यकाल प्राप्त किया है और उत्तर प्रदेश के ये पहले मुख्यमंत्री बन गए हैं जिन्हें लगातार ये दूसरा कार्यकाल प्राप्त किया है या मिला है या जीता है इन्होंने। चलिए अगला है बोल्ट्जमान पदक। क्या है बोल्ट्जमान पदक? प्रोफेसर दीपक धर जो आईआईटी कानपुर से संबंधित हैं को यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय बन गए। यह पुरस्कार इनको मिला है सांख्यिकी भौतिकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए। और देखा जाए तो ये जो बोल्ट्जमान पदक है ये तीन साल में एक बार यहाँ पे प्रदान किया जाता है और इस बार इन्हें मिला है एक भारतीय अर्थात प्रोफेसर दीपक धर को जो आईआईटी कानपुर से संबंधित हैं। अगला है अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेला 2022। 2 मार्च 2022 को वाराणसी के तुलसी घाट पर पांच दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ध्रुपद मेले के 48वें संस्करण का आयोजन किया गया। यह एक संगीत उत्सव है जिसमें प्रख्यात संगीत कलाकार जो होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो ध्यान रखिएगा आयोजन हुआ कब और कहां पर हुआ और किस प्रकार की चीजों का आयोजन ये करता है, बस यही तीन चीजें इसमें आपको ध्यान रखनी है। अगला टॉपिक है हिंदी साहित्य सम्मेलन। क्या है हिंदी साहित्य सम्मेलन? तो दो दिवसीय तिहत्तरवां अधिवेशन एवं परिसंवाद 12 मार्च को 27 साल बाद प्रयागराज में आयोजित किया गया। ठीक है, प्रयागराज में आयोजित हुआ हिंदी साहित्य सम्मेलन। और एक चीज और ध्यान रखिएगा कि हिंदी साहित्य सम्मेलन के 111 साल के इतिहास में सातवीं बार है कि प्रयागराज में इसका आयोजन हुआ है और कई प्रांतों के साहित्यकारों ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में इस बार पार्टिसिपेट किया।
अगला है गोमती एक्सप्रेसवे, जो कि यहाँ पर राज्य के विकास को लेकर अवसंरचनात्मक परियोजनाओं का एक प्रमुख हिस्से के रूप में आप इसे देख सकते हैं। गोमती एक्सप्रेसवे के रूप में देखिए तो लखनऊ से उत्तराखंड के बीच 300 किलोमीटर लंबा एक राजमार्ग जो गोमती नदी के किनारे बनेगा और दुधवा नेशनल पार्क को जोड़ते हुए उत्तराखंड के नैनीताल जिले में हल्द्वानी शहर को यहाँ पर आपस में जोड़ने का कार्य करेगा। इसके लिए 15,040 करोड़ की यहाँ पर खर्च आने की लागत यहाँ पर बताई गई है और केंद्र सरकार इस योजना में यहाँ पर आ, अपनी तरफ से यहाँ पर मदद भी करेगी। 2027 तक गोमती एक्सप्रेसवे को पूरा करने का लक्ष्य यहाँ पर रखा गया है। अगला है नमो घाट। नमो घाट देखिए, वाराणसी के जो खिड़किया घाट की पहचान नमो घाट के रूप में यहाँ पर अभी तक के रूप में होगी। खिड़किया से आदिकेशव घाट के बीच वाराणसी के आ, कह सकते हैं कि नए घाट का जो नाम होगा वो यहाँ पे नमो घाट करने के। नमो घाट में ध्यान रखिएगा, इसमें तैयारी यहाँ पर नमस्कार की मुद्रा की आकृति यहाँ पर लगाई जा रही है। अगला है पुतुल उत्सव। पुतुल उत्सव क्या है? विश्व कठपुतली दिवस के अवसर पर संगीत नाटक अकादमी पुतुल उत्सव का यहाँ पे आयोजन वाराणसी के 80 घाट पर आयोजित किया गया। देश के पांच बड़े शहरों में इसका आयोजन हुआ और इसका थीम रखा गया था आजादी के रंग पुतल के संग। अगला है खोसला राष्ट्रीय पुरस्कार, ये किसे प्रदान किया गया है? तो यहां पर जी प्रोटीन युग्मित रिसेप्टर्स की संरचना, कार्य व मॉड्यूलेशन के क्षेत्र में शोध कार्य करने वाले प्रोफेसर व बायोलॉजिस्ट अरुण कुमार शर्मा को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। ये खोसला राष्ट्रीय जो पुरस्कार है विज्ञान के क्षेत्र में यहाँ पे प्रदान किया जाता है और इस वर्ग का जो पुरस्कार है वो किसे प्रदान किया गया? तो प्रदान किया गया अरुण कुमार शर्मा को, जो कि एक बायोलॉजिस्ट और प्रोफेसर हैं। अगला है यहाँ पे निर्यात तत्परता सूचकांक। उत्तर प्रदेश छठवां स्थान यहाँ पर मिला है निर्यात तत्परता सूचकांक में और गुजरात को यहाँ पे प्रथम स्थान मिला है। इस सूचकांक को जारी करता है नीति आयोग। नीति आयोग द्वारा इसके यहाँ पे जारी करने का जो उद्देश्य है कि राज्यों की निर्यात संभावनाओं व प्रदर्शन के लिहाज से राज्यों की तैयारी का आकलन किया जाता है। अगला इसमें है बायोडिग्रेडेबल नैनी नैनो पार्टिकल का यहाँ पे आविष्कार किया गया। आईआईटी कानपुर के शोधकर्ताओं ने इसे बनाया है और इसका उपयोग फसलों में बैक्टीरिया और फंगल बीमारियों से बचाने के लिए रासायनिक आधारित कीटनाशकों के विकल्प के रूप में इसे विकसित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, बायोडिग्रेडेबल पार्टिकल्स जो होते हैं फसलों को बचाने के लिए और यहाँ पर बनाए गए हैं एक नैनो पार्टिकल्स जो बायोडिग्रेडेबल्स हैं।
अगला यहाँ पे है ओम्बुड्स पर्सन ऐप। ओम्बुड्स पर्सन ऐप जो है मनरेगा से संबंधित शिकायतों के सुधार, रिपोर्टिंग और वर्गीकरण के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालयों के द्वारा ऐप यहाँ पर विकसित किया गया। मनरेगा में काम, भुगतान समस्याओं की शिकायत समाधान यहाँ पर इस ऐप के माध्यम से किया जाएगा। साथ ही मनरेगा को यहाँ पर अधिक पारदर्शी भी इसके ओम्बुड्स पर्सन ऐप के माध्यम से सुनिश्चित किया जाएगा। अगला है तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार, ये यहाँ पर उत्तर प्रदेश को मिला है। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के ज, उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्रालय को तीसरा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 यहाँ पे प्रदान किया गया। यह अवार्ड प्रदेश को जल संवर्धन व जल संरक्षण के क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए प्रदान किया गया। राज्यों में पहला स्थान यूपी, दूसरा राजस्थान और तीसरा यहाँ पे तमिलनाडु को मिला, जबकि सर्वश्रेष्ठ जिला पुरस्कार मुजफ्फरनगर उत्तर प्रदेश को यहाँ पे प्राप्त हुआ है। अगला है उत्तर प्रदेश के चौदह व्यक्तियों को मिला है पद्म पुरस्कार, ठीक है, जिसमें पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्मश्री तीनों तरीके के पुरस्कार इस बार प्रदान किए गए हैं। तो किसे किसे मिला है, किस किस क्षेत्र में मिला है और कौन से पुरस्कार किसको मिले हैं, इसको देख लीजिए। देखिए, राधेश्याम खेमका को मरणोपरांत और कल्याण सिंह को मरणोपरांत साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से यहाँ पे सम्मानित किया गया। इसी तरीके से राशिद खान को कला के क्षेत्र में और वशिष्ठ त्रिपाठी को साहित्य व शिक्षा के क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार से यहाँ पे या पद्म भूषण पुरस्कार इन्हें प्रदान किया गया। साथ ही साथ सुभी सुश्री कमलिनी अस्थाना व सुश्री नलिनी अस्थाना को कला के क्षेत्र में, शीश राम को कला के क्षेत्र में, सेठपाल सिंह को कृषि के क्षेत्र में, सुश्री विद्या बिंदु सिंह को साहित्य व शिक्षा के क्षेत्र में, शिवानंद को योग के क्षेत्र में, अजय कुमार को अजय कुमार सोनकर को विज्ञान एवं अभियांत्रिकी के क्षेत्र में, सुश्री अजिता श्रीवास्तव को कला और डॉक्टर कमलाकर त्रिपाठी को चिकित्सा तथा शिवनाथ मिश्र को कला के क्षेत्र में यहाँ पर पद्मश्री पुरस्कारों से यहाँ पर नवाजा गया है। अगला यहाँ पे सतीश महाना। सतीश महाना का नाम यहाँ पे हाईलाइटेड इसलिए रहा क्योंकि सतीश महाना को कान जो ये कानपुर नगर की महाराजपुर सीट से विधायक यहाँ पर सतीश महाना को सर्वसम्मत से आठवीं विधानसभा अध्यक्ष के रूप में यहाँ पर चुन लिया गया है। तो ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है सतीश महाना को। और ये विधायक कहाँ से हैं? तो कानपुर के महाराजपुर सीट से यहाँ पर विधायक हैं। और ये आठवीं बार यहाँ पर विधा ये सतीश महाना जो है विधायक के रूप में चुने गए। पहले इससे पहले का जो यहाँ पर योगी सरकार का मंत्रा कार्यकाल था, प्रथम कार्यकाल में आ, सतीश महाना तो जो थे वो आपके औद्योगिक विकास मंत्री और कई विधानसभा समितियों के यहाँ पर आपके अध्यक्ष भी रहे हैं।
इसके अलावा उत्तर प्रदेश में स्मार्ट शहरों की रैंकिंग यहाँ पे जारी कर दी गई है। केंद्रीय आवास व शहरी मंत्रालय के स्मार्ट सिटी शहरों की रैंकिंग यहाँ पर जारी की गई, जिसमें उत्तर प्रदेश के वाराणसी को प्रथम स्थान मिला है, जबकि कानपुर को चौथा स्थान मिला है। ओवरऑल टॉप टेन की रैंकिंग में देखा जाए तो वाराणसी, कानपुर, लखनऊ, आगरा जैसे शहर यहाँ पर आपको शामिल रहे हैं। तो ये हमारा पहला पार्ट आपका कंप्लीट हो गया और अब हम आएंगे अपने पार्ट टू पर। टोटल यहाँ पे चार ही पार्ट में हम पूरी की पूरी यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स को पढ़ने लेने वाले हैं, तो बस ध्यान से मेरे साथ जुड़े रहना है। आते हैं अपने यहाँ पर दूसरे टॉपिक्स पर, दूसरे भाग में, दूसरी परिस्थितियों पे, दूसरे क्या-क्या यहाँ पर महत्वपूर्ण रहा और कौन से यहाँ पे घटनाक्रम रहे उनको देख लेते हैं। पहले यहाँ पर देखिए अगला है बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। उत्तर प्रदेश के इस अभ्यारण्य को रामसर अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्रभूमि के रूप में यहाँ पे सूचीबद्ध किया गया है। यह देखा जाए तो आ, यह समझौता आर्द्रभूमि के संरक्षण और सतत उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि के रूप में यहाँ पे शामिल किया है। तो ध्यान रखिएगा, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि उत्तर प्रदेश का है, इसे रामसर अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्रभूमि के रूप में सूचीबद्ध कर लिया गया है। दूसरा यहाँ पर अगला टॉपिक है गणतंत्र दिवस परेड, जिसमें कहा गया है इस परेड में, गणतंत्र दिवस परेड में 2022 में उत्तर प्रदेश के काशी विश्वनाथ झांकी को सर्वश्रेष्ठ यहाँ पर झांकी के रूप में यहाँ पर चुना गया है। दूसरे पर कर्नाटक और तीसरे पर मेघालय रहा। साथ ही भारतीय नौसेना को सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग दल के रूप में इस बार के गणतंत्र दिवस में चुना गया। अगला टॉपिक है केन बेतवा लिंक परियोजना। केंद्र बजट केंद्र बजट में 2022-23 में चौवालीस लाख छह सौ पांच करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं केंद्र बेतवा लिंक परियोजना के लिए। और बुंदेलखंड सूखा प्रभावित क्षेत्र जो है इसको सबसे ज्यादा फायदा देखा जाए तो केन और बेतवा दोनों नदियों को आपस में जोड़ देने से जो एरिया सबसे ज्यादा लाभान्वित होने वाला है वो है बुंदेलखंड एरिया। बुंदेलखंड एरिया की महत्ता और भौगोलिक स्थिति अगर देखें तो ये आपको उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों ही राज्यों में फैला हुआ एक क्षेत्र है और इस क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जिले जो हैं वो सूखा से प्रभावित रहते हैं। लेकिन केन और बेतवा नदियों को लिंक करने की योजना काफी लंबे समय से अधर में लटकी हुई थी, जिसे फाइनली यहाँ पर इस साल के केंद्रीय बजट में यहाँ पर इसके लिए चौवालीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा यहाँ पे आवंटित किए गए हैं और इसके साथ ही रास्ता क्लियर हो गया है इस दोनों नदियों को आपस में जोड़ देने से। ऐसा यहाँ पर होता है तो उत्तर प्रदेश के बांदा, महोबा, ललितपुर और झांसी के जिले के लोगों को यहाँ पर सिंचाई और पानी की समस्याएं दूर हो जाएंगी। वहीं मध्य प्रदेश के तेरह जिलों को भी इसका फायदा होगा।
अगला है सौभाग्य योजना। इस योजना के तहत राजस्थान में सौर आधारित स्टैंड अलोन सिस्टम के माध्यम से सर्वाधिक एक लाख तेईस हजार छह सौ बयासी घरों का विद्युतीकरण यहां पर किया गया है। इसके बाद छत्तीसगढ़ का स्थान रहा जहां पर पैंसठ हजार तीन सौ तिहत्तर और तीसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा जहां तिरपन हजार दो सौ चौंतीस घरों का यहां पर सौर आधारित स्टैंड अलोन सिस्टम के माध्यम से यहाँ पर सौर ऊर्जा का उत्पादन या विद्युत सप्लाई आपको की जा रही है। तो ध्यान रखिएगा यूपी किस स्थान पर रहा, तो यूपी का स्थान इस पे तीसरा है, जहां टोटल संख्या जो रही है तिरपन हजार दो सौ चौंतीस घरों के यहाँ पर जोड़ा गया है। चलिए अगली, अगला टॉपिक है कायाकल्प अवार्ड। ये अवार्ड देखिए, इस स्कीम के तहत जिला महिला चिकित्सालय मुजफ्फरनगर को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, दूसरे पर ललितपुर रहा और तीसरे पर मेरठ रहा। पहले स्थान पर रहे जिला महिला चिकित्सालय मुजफ्फरनगर को यहाँ पर 30 लाख रुपए यहाँ पर कायाकल्प अवार्ड के अंतर्गत दिए गए हैं, जिसके तहत यहाँ पर अन्य चिकित्सीय सुविधाएं, उपकरण और अन्य यहाँ पे निर्माण और उसका कह सकते हैं कि जीर्णोद्धार या पुनरुद्धार यहाँ पर आपको अस्पताल की अन्य सुविधाएं यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएंगी। अगला है मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय। प्रधानमंत्री ने 2 जनवरी 2022 को उत्तर प्रदेश के मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की यहां पर नींव रख दी है। इस विश्वविद्यालय को बनाने के लिए 700 करोड़ रुपए की लागत आएगी और यहां पर 540 महिला और 540 पुरुष सहित 1080 खिलाड़ियों को प्रशिक्षित करने की क्षमता से ये आपका विश्वविद्यालय लैस होगा। अगला है राजस्व गांव। राजस्व गांव क्या होते हैं ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा टॉपिक इस विषय वस्तु से, इसकी हेडिंग से थोड़ा सा अलग है। उत्तर प्रदेश सरकार ने बहराइच जिले में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांवों को राजस्व गांव घोषित किया है। कौन कौन से हैं तो ये भी ध्यान से सुन लीजिए। ये मिहिनपुरवा तहसील में स्थित भवनीपुर, तेठिया, ढकिया और बिछिया हैं। ये वतांगिया गांव हैं। वतांगिया समुदाय में म्यांमार में औपनिवेशिक काल में पेड़ लगाने के लिए लाए गए लोग शामिल हैं। और राजस्व गांव का मतलब होता है एक सीमांकित छोटा प्रशासनिक क्षेत्र जो कि यहाँ पर आपको बॉर्डर के साथ लगता है। तो यहाँ पर यूपी के ऐसे चार क्षेत्रों को यहाँ पे राजस्व गांव को रूप में यहाँ पर घोषित किया गया। अगला है टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर चर्चा का विषय यूपी क्यों रहा है, क्योंकि टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी ने उत्तर प्रदेश के प्रयागराज और बांदा में 50-50 मेगावाट की दो सौर ऊर्जा परियोजनाएं यहां पर शुरू की हैं। संयंत्रों को सालाना एक सौ, दो सौ इक्कीस दशमलव दो छह मिलियन यूनिट से अधिक का यहां पर उत्पादन करेंगी। इन दो परियोजनाओं के लिए टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी और यूपीपीसीएल के मध्य यहाँ पर बिजली खरीद समझौता भी यहाँ पर हो गया है।
अगला लखनऊ सुपर जायंट को लेकर यहाँ पे चर्चा का विषय रहा, क्योंकि आईपीएल में आरपीएसजी ग्रुप के स्वामित्व वाली लखनऊ की एक आधिकारिक आईपीएल जो टीम है ये आपको शामिल हो गई है। केएल राहुल इसके कप्तान रहे हैं और स्वामित्व यहाँ पर देखा जाए तो लखनऊ सुपर जायंट का संजीव गोयनका के पास रहेगा। अगला देखा जाए तो ओम आरटीपीसीआर किट यहाँ पे चर्चा का विषय रहा, जिसे सीएसआईआर के केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र लखनऊ उत्तर प्रदेश के द्वारा यहाँ पे खोजा गया है। इसके वैज्ञानिकों ने ओमिक्रॉन वेरिएंट के संक्रमण के परीक्षण के लिए ओम नामक एक स्वदेशी आरटीपीसीआर किट को विकसित किया है। किसी भी सरकारी संस्थान के द्वारा जारी की जाने वाली ये अब तक की पहली यहाँ पर किट है। नाम ध्यान रखिएगा ओम आरटीपीसीआर। और इस किट का जो मूल्य है वो भी काफी सस्ता है, सिर्फ डेढ़ सौ रुपए यहाँ पर आपको इस किट का मूल्य रखा गया है। और परीक्षण के बाद जो रिजल्ट आपको मिलेगा वो दो घंटे में आपको रिजल्ट भी प्रोवाइड करा देगा। अगला है भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ स्थापित की गई है? तो स्थापित की गई है लखनऊ में, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, जहां पे सभी उन्नत उपकरण और सुविधाएं सेटअप स्टेट, सेटअप यहां पर Stade de France stadium Paris France में होने वाले 2024 के पैरालंपिक में भारत की पदक संभावनाओं को सुधार करेगा। ध्यान रखिएगा पैरा बैडमिंटन टीम के जो मुख्य कोच हैं उनका नाम है गौरव खन्ना। अगला टॉपिक, दूसरा अर्थ स्टेशन कहाँ है? तो देखिए दूसरा अर्थ स्टेशन हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा दूरदर्शन केंद्र गोरखपुर अर्थ स्टेशन का यहाँ पे उद्घाटन किया गया। अब इसके माध्यम से डीटीएच के तहत विश्व भर में स्थानीय रूप से उत्पन्न कार्यक्रमों को प्रसारित किया जा सकेगा और इसको बनाने के लिए सात करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च आया। इटावा लखीमपुर खीरी के यहाँ पे गड़निया और बहराइच जिले में नानपारा में दस-दस किलोवाट के यहाँ पे तीन एफएम रिले केंद्रों का भी साथ ही में यहाँ पर उद्घाटन किया गया है। अगला है ए के टू हंड्रेड थ्री राइफल का निर्माण यहाँ पर 6 दिसंबर 2021 को भारत रूस के मध्य हुए समझौते के तहत उत्तर प्रदेश के अमेठी में एक संयुक्त उद्यम यहाँ पर आपको लगाया जा रहा है, जिसके तहत छह लाख, छह लाख यहाँ पे ए के टू हंड्रेड थ्री राइफलों के निर्माण पर यहाँ पे अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए हैं। अगला देखिए यहाँ पे गोरखपुर में एम्स विश्वविद्यालय एम्स के स्थापना को लेकर यहाँ पर निर्णय लिया गया। 7 दिसंबर 2021 को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि जिसे हम एम्स कहते हैं, गोरखपुर में यहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया। 300 बिस्तरों वाले यहाँ पर आपका 300 बिस्तरों वाला ये एम्स है और गोर इसकी लागत जो आई है 1011 करोड़ रुपए आई है। आगे चलकर इस एम्स अस्पताल की जो बेड क्षमता है उसे 750 बेड क्षमता तक किए जाने का प्रावधान भी है। इसमें 35 बिस्तरों वाला एक आपातकालीन वार्ड भी लगाया गया है, जो कि यहाँ पर ऐसे इमरजेंसी यहाँ पर जो केसेस होंगे उन्हें देखे जाएंगे।
अगला है यंग जियो स्पेशियल साइंटिस्ट अवार्ड, इसे प्रोवाइड कराया गया या दिया गया है आईटीआई कानपुर के, सॉरी आईआईटी कानपुर के रोपेश गोयल को दिसंबर 2021 में यह पुरस्कार प्रदान किया गया। उन्हें यह भारतीय जियोइड मॉडल और कंप्यूटेशन सॉफ्टवेयर विकसित करने के योगदान के लिए प्रदान किया गया। रचपुड़ी कामात्री की स्मृति में 35 वर्ष से कम आयु के वैज्ञानिकों को यह पुरस्कार और एक स्वर्ण पदक इसमें प्रदान किया जाता है। अगला टॉपिक सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना। तो सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना को प्रधानमंत्री ने 11 दिसंबर 2021 को उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जिले में इस परियोजना का उद्घाटन किया गया। परियोजना जो है वो पूरे उत्तर प्रदेश में सिंचाई संबंधी समस्याओं के समाधान करने के लिए यहाँ पर बनाई गई है या आपको इसका निर्माण किया गया है। देखा जाए तो इस परियोजना में पांच नदियों घाघरा, सरयू, राप्ती, बाणगंगा और रोहिणी को आपस में जोड़ा जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इस तरह की परियोजना में कौन-कौन सी नदी है, किस एरिया में है, कब उद्घाटन किया गया, ये सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम के रूप में पूछे जा सकते हैं। अगला है हैदरपुर वेटलैंड। ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बिजनौर से लगभग 10 किलोमीटर दूर हैदरपुर वेटलैंड को 1971 के रामसर आर्द्रभूमि के रूप में यहाँ पर मान्यता प्रदान की गई है। ये 6908 हेक्टेयर क्षेत्र में फैली हुई एक आर्द्र भूमि है और इसका गठन उन्नीस सौ चौरासी में मध्य गंगा बैराज पर गंगा नदी के बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में किया गया था। अगला टॉपिक, मिट्टी परीक्षण के लिए एक पोर्टेबल डिवाइस का यहां पर आविष्कार किया गया है। क्या है ये? आईआईटी कानपुर ने एक नए पोर्टेबल उपकरण को विकसित किया है जो केवल 90 सेकंड में मिट्टी के स्वास्थ्य का पता लगा सकता है। यह इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी पर आधारित है जो भू परीक्षण नामक एक एम्बेडेड मोबाइल ऐप के साथ स्मार्टफोन पर रियल टाइम मिट्टी विश्लेषण रिपोर्ट यहां पे प्रदान करेगा। प्रौद्योगिकी को agro project sorry agro next services private limited को हस्तांतरित भी किया जा चुका है। अगला टॉपिक है गंगा एक्सप्रेसवे। ये भी काफी इसका चर्चा का विषय है। जितने भी एक्सप्रेसवेज हैं इनको देखो, एग्जाम में पिछले एक साल के कुछ एग्जाम पेपर उठा के देखिए, वहां पे एक्सप्रेसवे को लेकर यहाँ पर क्वेश्चन आए हैं। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यहाँ पे चलाई गई योजनाओं को लेकर क्वेश्चन आए हैं, कुछ विशेष पुरस्कार और महोत्सव आयोजनों को लेकर भी क्वेश्चन आए हैं। तो ऐसे सभी टॉपिक्स को अच्छे से आप पढ़ लीजिएगा, ध्यान दीजिएगा और अच्छे से सुनते चलिए। गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में देखिए, प्रधानमंत्री ने 18 दिसंबर 2021 को शाहजहांपुर में गंगा एक्सप्रेसवे की नींव रखी है। ये पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर की छह लेन की यहाँ पर एक्सप्रेसवे होगी जो 36,200 करोड़ रुपए की लागत से यहाँ पर बनने वाली है। इसे बिजौली गांव से शुरू किया जाएगा और प्रयागराज के जुदापुर दांडू गांव तक यहाँ पर इसका, इसको जोड़ा जाएगा। यह राज्य के पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्र को आपस में जोड़ने के लिए इसको बनाया जा रहा है। अगला है सात नए इंटरनेट एक्सचेंज नोड्स यूपी में बनाए गए हैं। कहां कहां? तो केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने 23 दिसंबर 2021 को उत्तर प्रदेश में सात नए इंटरनेट एक्सचेंज नोड्स यहां पर लॉन्च किए हैं। यह नोड मेरठ, आगरा, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी और गोरखपुर में यहां पर स्थित होंगे। इससे पूर्व यूपी में सिर्फ एक ही था, गौतम बुद्ध नगर में एक इंटरनेट एक्सचेंज था, लेकिन इन सात के स्थापित हो जाने से पूरे यूपी को यहां पर कवर किया जा सकेगा। अगला है फ्री स्मार्टफोन योजना। स्मार्टफोन योजना देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने 25 दिसंबर 2021 को शुरुआत की। इस योजना के तहत राज्य के स्नातक और उससे ऊपर के अंतिम वर्ष के छात्रों को स्मार्टफोन व टैबलेट यहां पर वितरण इस योजना के तहत किया जाएगा। साथ ही योजना के पहले चरण के अंतर्गत BTech, BA, BSc, MA, ITI, MBBS, MD, MTech, PhD के अंतिम वर्ष के छात्रों को एक लाख स्मार्टफोन व टैबलेट यहां पर वितरित किए जाने की यहां पर इस, इस योजना के अंतर्गत किए जाएंगे। अगला है ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 26 दिसंबर 2021 को रक्षा प्रौद्योगिकी और परीक्षण केंद्र तथा ब्रह्मोस विनिर्माण केंद्र की यहां पर नींव रखी। इसकी स्थापना डीआरडीओ के द्वारा लखनऊ में की जाएगी और उत्तर प्रदेश के डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर में रक्षा और एरोस्पेस निर्माण के समूहों के विकल्प के रूप में यहाँ पर तेजी लाने के लिए अपनी तरह का यह पहला आप आ, कह सकते हैं कि डिफेंस टेक्नोलॉजी यहाँ पर सेंटर्स के रूप में विकसित किया जा रहा है। अगला टॉपिक है मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन। तो ये देखिए, बीना रिफाइनरी में पनकी, कानपुर में पीओएल यानी कि पेट्रोलियम तेल और स्नेहक टर्मिनल एक मल्टी प्रोडक्ट पाइपलाइन में प्रधानमंत्री ने अठारह सॉरी अट्ठाईस दिसंबर 2021 को राष्ट्र को इसे समर्पित किया है। इस परियोजना को तीन सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है और इसकी क्षमता लगभग तीन दशमलव चार पाँच मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष है। इस परियोजना में उत्तर प्रदेश के पांच जिले शामिल हैं, जिसमें ललितपुर, झांसी, जालौन, कानपुर देहात और कानपुर नगर आते हैं। साथ ही एमपी के दो जिले सागर और टीकमगढ़ भी यहां पर इसमें शामिल हैं। अगला है दुर्ग शंकर मिश्र, जो कि 27 दिसंबर 2021 को उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया। ये उन्नीस सौ पचासी बैच के आईएएस एक अधिकारी रहे। और झांसी रेलवे स्टेशन का यहाँ पे नाम परिवर्तित कर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। तो ये रहा आपका पार्ट टू।
आज के लेक्चर के दो भाग हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिए हैं और अब हम यहाँ पर मूव करने वाले हैं अपने तीसरे लेक्चर की ओर। यहाँ पे देखिए वन लाइनर हैं, जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं बहुत ही सिंपल से हैं, फैक्चुअलाइजेशन पे है, वन लाइनर है। UPPSC की तरह यहाँ पर आपको किसी भी टॉपिक के बहुत सारी चीज़ों के या मल्टीपल या आपको बहुत डीप नॉलेज हमें नहीं चाहिए, हमें फैक्चुअल चीज़ें चाहिए, न्यूज़ रिलेटेड चाहिए, पूछा क्या जा सकता है उससे रिलेटेड यहाँ पे कंटेंट हमें पढ़ना है और सभी तरीके की चीज़ें यहाँ पे पूछी जाती हैं जो कि करंट समसामयिक घटनाक्रम का एक इंपॉर्टेंट पहलू हो सकता है। तो हम उन सभी चीज़ों को यहाँ पर एक एक करके कवर करते चलेंगे। तो दो चीज़ें, हाफ यहाँ पे डन हो गया है, अगले यहाँ पर आप 30 मिनट 40 मिनट और मेरे साथ रहेंगे और हम यहाँ पे बाकी का सिस्टम भी यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए अपने आते हैं अपने थर्ड पार्ट में। इस करंट अफेयर्स के उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स समसामयिक घटनाक्रम में थर्ड पार्ट में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं। तो देखिए यहाँ पे पहला टॉपिक है ब्रज उत्सव। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने 10 नवंबर 2021 को वृंदावन क्षेत्र में 10 दिवसीय एक ब्रज उत्सव का उद्घाटन किया। यह ब्रजराज उत्सव उत्तर प्रदेश श्रम ब्रज तीर्थ विकास परिषद का एक संयुक्त उद्यम होगा, जो पर्यटन विभाग उत्तर प्रदेश व जिला प्रशासन के तहत एक निकाय है। यह कार्यक्रम में हुनर हाट व शिल्पग्राम के 100 से अधिक यहाँ पे स्टॉल भी लगाए गए। तो यहाँ पर पहला हमारा है ब्रज उत्सव, ठीक है, कहाँ आयोजित किया गया, क्या किया गया है, इसमें किस क्षेत्र में लागू होता है, इस चीज़ों को ध्यान में रखना है। अगला है यूपी के जिला स्तरीय शासन सूचकांक यहाँ पे जारी किया गया है। तो केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 11 नवंबर 2021 को उत्तर प्रदेश में जिला स्तरीय सुशासन शुरू करने की घोषणा की है। ये प्रशासनिक सुधार लोक लोक शिकायत विभाग के सहयोग से लागू किया जाएगा और 2022 में राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी की स्थापना भी की जाएगी। अगला टॉपिक है उत्तर प्रदेश में पहली निजी रक्षा विनिर्माण, ये कहाँ है? तो 14 नवंबर 2021 को उत्तर प्रदेश में पहली यहाँ पर एक निजी क्षेत्र की रक्षा विनिर्माण सुविधा स्थापित की जा रही है, जिसे एरोलॉली, एरोऑली टेक्नोलॉजीज लिमिटेड की नई एरोस्पेस और रक्षा विनिर्माण सुविधा यानी पीटीसी इंडस्ट्रीज के पूर्ण स्वामित्व वाली एक सहायक कंपनी के रूप में इसे विकसित किया जाएगा। और यह देखा जाए तो विमान और हेलीकॉप्टर इंजन का यहाँ पर इसमें निर्माण भी किया जाएगा। अगला है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। प्रधानमंत्री ने 16 दिसंबर 2021 को सुल्तानपुर जिले के करवल खीरी में पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन यहाँ पर किया है। ये 3.2 किलोमीटर लंबी हवाई पट्टी पर भारतीय वायुसेना का एक एयर शो भी आयोजित किया गया। इसकी कुल लंबाई 341 किलोमीटर है और ये आपको आ, चौ चौथ सराय गांव से शुरू होकर हैदरिया तक यहाँ पर आपको चलती है, अर्थात वहां पर आपको समाप्त होती है। अगला टॉपिक है काशी उत्सव। कहाँ आयोजित किया गया, किस तिथि को आयोजित किया गया? तो 16 से 18 नवंबर 2021 तक वाराणसी में एक तीन दिन की काशी के क्लासिकल विरासत और संस्कृति का आयोजन किया गया। उत्सव के प्रत्येक दिन एक विषय वस्तु यहाँ पे समर्पित की गई, जैसे काशी के हस्त काशी के हस्ताक्षर, कबीर रैदास की वाणी, निर्गुण काशी, कविता और कहानी, काशी की जुबानी जैसे यहाँ पे चीज़ों को इसमें शामिल किया गया या इनका यहाँ पर आपको आयोजन इसमें देखने को मिला है। अगला है अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क। क्या है अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क? तो प्रधानमंत्री ने 19 नवंबर 2021 को झांसी में 600 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा सौर पार्क की आधारशिला यहां पर रखी है। कुल लागत देखा जाए तो इसके 3013 करोड़ रुपए झांसी सोलर पार्क की लागत आई है। ललितपुर में देखा जाए तो 600 मेगावाट और चित्रकूट में 800 मेगावाट के सोलर पार्क की भी यहां पर आपको स्थापना की गई है, उनकी आधारशिला रखी गई है। अगला टॉपिक भारत डायनेमिक्स परियोजना। प्रधानमंत्री ने 19 नवंबर 2021 को झांसी में भारत डायनेमिक्स के 400 करोड़ की लागत से स्थापित किया जाएगा। इस सुविधा का उपयोग टैंक रोधी निर्देशित मिसाइलों के लिए प्रणोदन प्रणाली को बनाने के लिए इसमें किया जाएगा। एक सौ तिरासी एकड़ की भूमि पर इसे विकसित किया जाएगा और करीब डेढ़ सौ लोगों को यहाँ पर रोजगार भी इसके माध्यम से प्रोवाइड कराया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कहाँ बनेगा, क्या-क्या चीजें बनाई जाएंगी, क्या एरिया है, ये सारी चीजें। अगला टॉपिक वायु प्रदूषण रोधी टावर कहाँ लगाया गया यूपी में? तो केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने 17 नवंबर को नोएडा में उत्तर प्रदेश राज्य के पहले वायु प्रदूषण नियंत्रण टावर का यहाँ पे उद्घाटन किया। टावर अपने आसपास के प्रदूषित हवा को साफ करेगा और उन्हें शुद्ध रखेगा। Tower Bharat heavy electrics limited और नोएडा प्राधिकरण के संयुक्त प्रयास से यहाँ पर बनाया गया है। तो ध्यान रखिएगा, पहला नोएडा में यहाँ पर आपको टावर लगाया गया है, वायु प्रदूषण रोधी टावर। अगला टॉपिक है अल्ट्रा प्योर हाइड्रोजन उपकरण। ये क्या होता है? आईआईटी बीएचयू के वैज्ञानिकों ने अल्ट्रा प्योर हाइड्रोजन के ऑन साइट उत्पादन के लिए भारत में पहला उपकरण विकसित किया है। ये 100% उपकरण स्वदेशी है और यह मेथेनॉल से अल्ट्रा प्योर हाइड्रोजन के ऑन साइट उत्पादन के लिए एक झिल्ली प्रौद्योगिकी पर आधारित है। तो यहाँ पर देखिए, अल्ट्रा प्योर हाइड्रोजन का उत्पादन भी यहाँ पर इस तकनीक का विकास आईआईटी बीएचयू के द्वारा यहाँ पर आपको किया गया है।
अगला इसमें है रामपथ एक्सप्रेस, कहां कहां से गुजरेगा, किन किन जिलों को जोड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो देखिए, रामपथ एक्सप्रेस तीर्थ यात्रा को बढ़ावा देने के लिए पुणे को अयोध्या से जोड़ने वाली यहाँ पे रामपथ यात्रा एक्सप्रेस को 27 नवंबर 2021, डेट ध्यान रखना है, 27 नवंबर 2021 को यहाँ पे हरी झंडी दिखाई गई। यह ट्रेन भगवान राम के नंदीग्राम, श्रृंगवेरपुर, वाराणसी, प्रयागराज, चित्रकूट, अयोध्या से जुड़े छह तीर्थ स्थलों की यहाँ पर यात्रा करेगी। तो इन छह तीर्थ स्थलों को आपको ध्यान में रखना है। अगला है उत्प्रेरक पुरस्कार, किस क्षेत्र में दिया गया? तो ग्रामीण फाउंडेशन इंडिया ने अपनी मंडी यानी कि डिजिटल इनोवेशन के माध्यम से बाजार सक्षम पहुंच परियोजना के तहत एक विशेष पहल उत्प्रेरक पुरस्कार यहाँ पे शुरू किया है। उत्प्रेरक पुरस्कार का एक वित्तीय सहायता कार्यक्रम है जो चुनिंदा किसान उत्पादक संगठनों को एफपीओ को उनके दीर्घकालिक संस्थागत मजबूती और विकास का यहाँ पर समर्थन करेगा। अगला टॉपिक यहाँ पे कंगना रनौत से जुड़ा हुआ है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने 1 अक्टूबर 2021 को अभिनेत्री कंगना रनौत को अपनी महत्वाकांक्षी परियोजना एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम का यहाँ पर ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला है नदी पशुपालन कार्यक्रम। क्या है नदी पशुपालन कार्यक्रम? 8 अक्टूबर 2021 को उत्तर प्रदेश के गढ़मुक्तेश्वर के बृजघाट में नदी पशुपालन कार्यक्रम का शुभारंभ शुभारंभ किया गया। अब देखिए इस कार्यक्रम का यहाँ पे लाभ क्या क्या है। इसमें मछली पकड़ने में वृद्धि, मछुआरों की आजीविका में सुधार, नदी की स्वच्छता को बनाए रखना जैसे प्रोग्रामों को इसमें शामिल किया गया है। साथ ही साथ केंद्र के स्तर पर संचालित की जा रही योजना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के एक विशेष गति की गतिविधि के रूप में इस योजना को विकसित किया गया है। चलिए एक और यहाँ पे सूचना ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मनरेगा के मजदूरों के मानदेय को बढ़ाया गया है। कितना कितना बढ़ाया गया है? तो उत्तर उत्तर प्रदेश सरकार ने अक्टूबर 2021 में मनरेगा मजदूरों के मानदेय की वृद्धि की यहाँ पर घोषणा की। मानदेय अब मनरेगा ग्राम रोजगारों को दस हजार रुपये, कंप्यूटर ऑपरेटरों को पंद्रह हजार एक सौ छप्पन रुपये, अतिरिक्त कार्यक्रम अधिकारी को चौंतीस हजार एक सौ चालीस रुपये और तकनीकी सहायकों को पंद्रह हजार छह सौ छप्पन रुपये अब दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला टॉपिक, अगला है आरोग्य वाटिका। क्या है आरोग्य वाटिका? उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य माध्यमिक विद्यालयों को अपने परिसरों में अशोक वाटिका सॉरी आरोग्य वाटिका स्थापित करने का निर्देश दिया है। इसके माध्यम से पर्यावरण संरक्षण भी किया जाएगा, साथ ही छात्रों और उनके परिवारों की प्रतिरक्षा व कल्याण को बढ़ावा भी दिया जाएगा।
आरोग्य वाटिका के अंतर्गत किस तरीके के पेड़ लगाए जाएंगे, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आरोग्य वाटिका में तुलसी, गिलोय, अश्वगंधा, स्टेविया, भारतीय आंवला, खास, अमरूद, हल्दी, चंदन और सहजन जैसे पौधे यहाँ पर लगाए जाएंगे। अगला टॉपिक वाराणसी रोपवे सेवाएं। तो सार्वजनिक परिवहन के रोपवे सेवा वाराणसी, यहाँ पर देखिए रोपवे बनाने वाला बोलिविया और मैक्सिको के बाद भारत विश्व का तीसरा देश यहाँ पे बन गया। रोपवे सेवा वाराणसी शहर में हवाई रूप में चार दशमलव दो किलोमीटर की दूरी तय करेगा और रोपवे में करीब दो सौ बीस यहाँ पर केबल तारों के माध्यम से संचालित किया जाएगा। चलिए अगला टॉपिक है बौद्ध सर्किट। बौद्ध सर्किट क्यों यहाँ पे चर्चा का विषय रहा? क्योंकि पर्यटन मंत्रालय ने कुशीनगर में बीस इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को टूरिज्म इन बौद्ध सर्किट आ वे फॉरवर्ड शीर्षक से दो दिवसीय सम्मेलन का आयोजन यहाँ पे किया है। बौद्ध सर्किट कुशीनगर, श्रावस्ती, कपिलवस्तु जैसे क्षेत्रों को यहाँ पर शामिल करता है और पर्यटकों को यहाँ पर आकर्षित करता है इन क्षेत्रों को आपस में, अर्थात इन क्षेत्रों को घुमाने के लिए। अगला है सर सैयद अहमद खां को लेकर यहाँ पर चर्चा का विषय क्यों रहे हैं सर सैयद अहमद खां? क्योंकि सैफी के सैफी किदवई ने अपनी एक नई पुस्तक सर सैयद अहमद खां रीजन, रिलीजन एवं नेशन की यहाँ पे प्रस्तुत की है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की यहाँ पर ये संस्थापक भी रहे हैं और सत्रह अक्टूबर दो हज़ार चार को, सत्रह अक्टूबर को इनकी दो सौ चारवीं जयंती भी मनाई गई। अगला टॉपिक पीएम मातृ वंदना सप्ताह। स्मृति ईरानी ने 5 सितंबर 2021 को अमेठी के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। यह गर्भवती महिलाओं को स्वस्थ रहने और बेहतर देखभाल की जानकारी देने के लिए यहाँ पर इसे शुरू किया गया। अमेठी में बयालीस हजार लाभार्थियों को चौदह दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए की यहाँ पर सहायता भी इस योजना के तहत प्रदान की गई। तो ध्यान रखिए कहाँ पे, अमेठी में। अगला है विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना। विश्वकर्मा जयंती में 17 अक्टूबर 2021 के अवसर पर इस योजना के तहत इक्कीस हजार लाभार्थियों को टूल किट यहाँ पे प्रदान किए गए। इसके तहत युवाओं को बढ़ईगिरी, सिलाई, लोहार और सुनार, मिट्टी के बर्तन, स्वीट मीट की दुकान चलाने के लिए पारंपरिक कार्यों का कार्यों का यहाँ पे प्रशिक्षण इसके अंतर्गत दिया जाएगा। अगला है इलेक्ट्रॉनिक पार्क यहाँ पे यूपी में कहाँ बनाया जा रहा है? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण क्षेत्र में एक इलेक्ट्रॉनिक पार्क स्थापित करने के लिए यहाँ पे घोषणा की गई है। इसमें पचास हजार करोड़ रुपए के निवेश की भी उम्मीद है और नोएडा में साथ ही साथ एक मेडिकल डिवाइस पार्क भी बनाया जाएगा जो तीन सौ पचास एकड़ की ज़मीन पर स्थापित किए जाएंगे।
अगला है अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठित पुरस्कार यानी कि आईपीए। ये क्या है? World against corruption people council और WAC global human right foundation ने डॉक्टर भास्कर शर्मा को आईपीए 2021 से यहाँ पे सम्मानित किया है। डॉक्टर भास्कर शर्मा यूपी के होम्योपैथिक यहाँ पर एक चिकित्सक हैं। तो ध्यान रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठित पुरस्कार यूपी के होम्योपैथिक चिकित्सक डॉक्टर भास्कर शर्मा को यहाँ, भास्कर शर्मा को दिया गया है। अगला, निर्भया एक पहल, ये क्या है? लखनऊ में मिशन शक्ति के चरण तीन के तहत निर्भया एक पहल कार्यक्रम की यहाँ पे शुरुआत की गई। इसमें राज्य के पचहत्तर हजार महिलाओं को योजना के तहत राज्य सहायक सब्सिडी का यहाँ पे लाभ प्रदान किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर इन्हें बैंकों से जोड़ा जाएगा, सस्ती ब्याज दरों पर ऋण इन्हें प्राप्त होगा और तीन महीने के लिए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना पर इन्हें यहाँ पे एक सब्सिडी भी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी। अगला टॉपिक है बच्चों को यहाँ पे पच्चीस रुपए प्रतिमाह दिए जाने का यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा निर्णय लिया गया है। तो किन बच्चों को और किन किन परिस्थितियों में ये पैसे दिए जाएंगे? उत्तर प्रदेश कैबिनेट के द्वारा कोविड नाइन्टीन या अन्य किसी कारण से अपने माता-पिता को खोने वाले 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को यहाँ पर आ, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के तहत प्रति माह पच्चीस सौ रुपये की वित्तीय सहायता को देने के यहाँ पे मंजूरी प्रदान की गई है। साथ ही 18 से 23 वर्ष के ऐसे बच्चों को जो मौद्रिक सहायता दी जाएगी जो कोविड नाइन्टीन के कारण अपने माता-पिता को यहाँ पर खो चुके हैं। तो कोविड नाइन्टीन कारण काफ़ी सारी समस्याएं हुई, कई सारे लोगों को यहाँ पर हुई हैं, बच्चे अभिभावकों सभी को यहाँ पर हुई हैं और इसी के तहत बच्चों को एक तरीके से संरक्षण प्रदान करने के लिए, उनकी मौद्रिक सहायता के लिए यहाँ पर ये पच्चीस सौ रुपये की सहायता यहाँ पे बाल सेवा योजना के तहत प्रदान किया जाएगा। अगला है काकोरी कांड के नाम का यहाँ पर राज्य सरकार के द्वारा परिवर्तन कर दिया गया है। देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने काकोरी कांड का नाम परिवर्तित कर काकोरी ट्रेन एक्शन यहाँ पे रख दिया गया है। प्रदेश सरकार ने 9 अगस्त 2021 को चौरी चौरा महोत्सव कार्यक्रम के तहत काकोरी ट्रेन एक्शन की सालगिरह भर यहाँ पर मनाई, जो कि 2022 में इसके 100 साल पूरे हो जाएंगे। कई ऐसे कार्यक्रम जो अपनी सौवीं वर्षगांठ यहाँ पे मना रहे हैं, तो वहाँ पर उनको लेकर कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आपको ध्यान रखना है काकोरी कांड के भी यहाँ पे 2022 में 100 साल पूरे हो रहे हैं। तीन हो गया, ठीक है, बस 15 से 20 मिनट और आपको देने हैं और इसके साथ ही हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश के डेढ़ साल के करंट अफेयर्स को मात्र एक घंटे या साठ सत्तर पचहत्तर मिनट में हमने पूरा का पूरा डेढ़ आपको डेढ़ साल का करंट अफेयर आपको एक घंटे या सवा घंटे में हम कंप्लीट करने वाले हैं। तो बस अगले 15 से 20 मिनट और, और उसके साथ ही आप इसका पूरा काम कर लेंगे, रिवीजन कर लेंगे। नोट्स ज़रूर यहाँ पे बना लीजिएगा। अगर या तो आप वीडियो को बार-बार सुन सकते हैं, ये भी आप एक काम कर सकते हैं, और या फिर आप इसके नोट्स बनाकर बार बार रिवीजन कर सकते हैं। जो भी मेथड आपको पसंद आए वो ज़रूर करिएगा, लेकिन हाँ, बिना मल्टीपल टाइम रिवीजन के आप इस वीडियो को एक बार देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। जितनी बार आप देखोगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि उतनी ही चीज़ें क्लियर होंगी, उतने ही फैक्ट यहाँ पर आपको याद रहेंगे और उतने ही ज़्यादा क्वेश्चन आप एग्जाम में अटेम्प्ट करके आने वाले हो। ठीक है, तो चलिए आते हैं अपने अपने अंतिम पड़ाव पर, अंतिम कुछ टॉपिक्स को डिस्कस करते हैं। पहला है एटीएस प्रशिक्षण केंद्र। उत्तर प्रदेश सरकार ने सहारनपुर के इस्लामिक मदरसा दारुल उलूम देवबंद में आतंकवाद विरोधी दस्ते यानी एटीएस कमांडो के लिए एक विशेष प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करने का यहाँ पे निर्णय लिया है और इसके लिए 2000 वर्ग किलोमीटर की भूमि का आवंटन किया गया है। ध्यान रखिएगा, यूपी में कहाँ पर एटीएस प्रशिक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है, यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको बस आपको ध्यान रखना है। दूसरा टॉपिक है पहला हस्तशिल्प पार्क। उत्तर प्रदेश सरकार ने यमुना एक्सप्रेसवे में औद्योगिक विकास प्राधिकरण के सेक्टर 29 में राज्य का पहला है, ध्यान रखिएगा, राज्य का पहला हस्तशिल्प पार्क यहाँ पे बनाया जा रहा है। इसमें घरेलू और विदेशी आगंतुकों को राज्य में व्यापक हस्तशिल्प बनाने, प्रदर्शित करें, बेचने के लिए कार्यशालाएं, कारखाने और आउटलेट्स की इसमें सुविधा प्रदान की जाएगी। तो पहला हस्तशिल्प पार्क कहाँ बन रहा है? यमुना एक्सप्रेसवे औद्योगिक विकास प्राधिकरण के सेक्टर 29 में। अगला है आयुष विश्वविद्यालय, ये कहाँ है? तो 28 अगस्त 2021 को गोरखपुर में उत्तर प्रदेश के पहले आयुष विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई और इसके साथ ही गोरखपुर में अब चार विश्वविद्यालय हो गए हैं, वो भी अलग-अलग तरीके के। और ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि गोरखपुर को पूर्वांचल में शैक्षिक केंद्र के रूप में विकसित करने की यहाँ पर राज्य सरकार की एक पहल के रूप में इसको विकसित कर रहे हैं। अगला टॉपिक राम वन गमन मार्ग प्रारूप। इस मार्ग को सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, श्रृंगवेरपुर, धाम, मंझनपुर, राजापुर होते हुए चित्रकूट तक यहाँ पर विकसित किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज, तो जुलाई 2021 में यूपी में 9 मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा किया गया। नए कॉलेज जो है वो एटा, देवरिया, फतेहपुर, गाजीपुर, मिर्जापुर, जौनपुर, हरदोई, प्रतापगढ़ और सिद्धार्थनगर जिले में यहाँ पर खुलेंगे। तो देखा जाए तो 9 आपको मेडिकल कॉलेज यूपी में 2021 में बनाने की घोषणा की गई और 2 यूपी में 2022 में बनाने की घोषणा की गई है। तो 22 वाले पूछे जाने के चांसेस ज्यादा हैं, जो कि यहाँ पर आपको याद रखना है। अगला टॉपिक वन महोत्सव। उत्तर प्रदेश में 4 जुलाई को समाप्त हुए वन महोत्सव के दौरान करीब 25 करोड़ पौधे लगाकर इसे विश्व कीर्तिमान यहाँ पे स्थापित किया गया। एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, नई जनसंख्या नीति, जो काफी चर्चा का विषय रही, क्या है इसमें?
उत्तर प्रदेश सरकार ने 11 जुलाई 2021 को विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर नई जनसंख्या नीति 2021 से 30 की घोषणा की है, जिसमें कहा गया है कि नीति के फैसले के अनुसार दो से अधिक बच्चे वाले लोगों को स्थानीय निकाय चुनाव नहीं लड़ सकेंगे, साथ ही सरकारी लाभ भी उन्हें प्रदान नहीं किया जाएगा। लेकिन जिनके बच्चे दो या दो से कम हैं उन्हें अधिक सरकारी सुविधाएं और प्रोत्साहन यहाँ पे प्रदान किया जाएगा राज्य सरकार के और उनकी विभिन्न योजनाओं के माध्यम से। अगला है भारतीय विरासत संस्थान। ये सरकार सरकार ने नोएडा गौतम बुद्ध नगर में स्थापित करने का इसे निर्णय लिया है। इसे पुरातत्व संस्थान अभिलेखी अध्ययन के स्कूल को एकीकृत करके एक विश्वविद्यालय के रूप में स्थापित किया जाएगा। तो भारतीय विरासत संस्थान गौतम बुद्ध नगर नोएडा में यहाँ पे स्थापित किया जाएगा, इस चीज को ध्यान रखें। चौरासी कोसी मार्ग यहाँ पर कहाँ कहाँ स्थापित होगा, किन जिलों को जोड़ेगा, कितना वर्ग किलोमीटर फैला हुआ, ये सब आपको पूछा जा सकता है। तो चौरासी कोसी मार्ग अयोध्या में चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग को राष्ट्रीय राजमार्ग यहाँ पे घोषित किया गया। अयोध्या में करीब 80 किलोमीटर रिंग रोड को 275 किलोमीटर अयोध्या और चौरासी कोस परिक्रमा परिक्रमा मार्ग में शामिल किया जाएगा। इसमें अयोध्या, बाराबंकी, गोंडा, बस्ती, अंबेडकर नगर जिले शामिल होंगे। साथ ही परिक्रमा मार्ग में बहराइच, रायबरेली, सुल्तानपुर में रहने वाले लोगों को भी इसके साथ जोड़ा जाएगा। तो चौरासी कोस परिक्रमा की इस योजना को, इस राजमार्ग को यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से जिले यहाँ पर आपको अटैच हैं ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला टॉपिक टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब। इसे आईआईटी कानपुर ने एंटी ड्रोन प्रौद्योगिकी, घुसपैठ का पता लगाने वाले प्रणाली, ब्लॉकचेन, साइबर भौतिकी प्रणाली, साइबर सुरक्षा समाधान खोजने के लिए पहला प्रौद्योगिकी नवाचार के रूप में नवाचार के रूप में यहाँ पे लॉन्च किया है। इसके लिए तेरह स्टार्टअप व पच्चीस आर एन डी प्रमुख जांचकर्ताओं का इसके लिए, इसके संचालन के लिए यहाँ पर चयन किया गया है। चलिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने लोगों से जुड़ने के लिए my government Uttar Pradesh portal को यहाँ पे लॉन्च किया है। 26 जुलाई 2021 को इसे लॉन्च किया गया और इसका उद्देश्य है कि नागरिक जुड़ाव के विचार को आगे बढ़ाना, सुशासन का लक्ष्य प्राप्त करना, नागरिक सरकार की नीति पर अपनी राय को जाहिर कर सकें, इसलिए इस पोर्टल को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। अगला है बिलीव। बिलीव क्या है? तो उत्तर प्रदेश के क्रिकेटर सुरेश रैना की आत्मकथा believe what life taught me में अपने क्रिकेट के करियर की यहाँ पे सभी चीज़ों के बारे में उन्होंने यहाँ पर चर्चा की है, उतार चढ़ाव, सफलता असफलताओं इत्यादि की, साथ ही प्रमुख घटनाओं और लक्ष्य कह सकते हैं कि मोमेंट्स को यहाँ पर उन्होंने इसमें चर्चा की हुई है। अगला है चंदो तोमर। चंदो तोमर क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ पर देखिए चर्चा का विषय इसलिए है कि नोएडा में स्थित एक अंतर्राष्ट्रीय शूटिंग रेंज का नाम चंदो तोमर के नाम पर रखा जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने यह निर्णय लिया है। चंदो तोमर को आप यहाँ पर शूटर दादी के नाम से भी जानते होंगे और अप्रैल 2021 में कोविड 19 के कारण इनकी डेथ हो गई।
नेक्स्ट है, शंभूनाथ को आई फौना के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। शंभूनाथ जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट के पूर्व न्यायाधीश रहे हैं और शंभूनाथ श्रीवास्तव को संयुक्त राष्ट्र संघों में भारतीय संघ का अध्यक्ष यहाँ पर नियुक्त किया गया है, जो कि एक गैर लाभकारी संस्था है। नेक्स्ट है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग केंद्र उच्च स्तरीय विश्लेषणात्मक परीक्षण की सामान्य सेवाएं प्रदान करने के लिए प्रमुख विश्लेषणात्मक उपकरणों को रखने के लिए तीन केंद्र, एक आईआईटी खड़गपुर, दूसरा आईआईटी दिल्ली और तीसरा बीएचयू वाराणसी में स्थापित किए जाएंगे और इस योजना को केंद्रीय योजना साथी योजना के तहत यहाँ पे स्थापित किया जाएगा। आवश्यक सेवा रखरखाव अधिनियम, देखिए कोविड नाइन्टीन के समय पर यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा ऐसे कुछ अधिनियम लेकर आए गए जिसके माध्यम से यहाँ पर चीज़ों को नियंत्रित करना और सुचारू रूप से यहाँ पे संचालन करना संभव हो सके। जैसे ही आवश्यक रेखा रखरखाव अधिनियम को देखा जा सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 27 मई 2021 को राज्य में इसे लागू किया। छः महीने के लिए यह लागू रहा। यह उत्तर प्रदेश आवश्यक सेवा रखरखाव अधिनियम उन्नीस सौ छाछठ के रेलवे, हवाई अड्डे, डाक तथा टेलीग्राफ जैसी आवश्यक सेवाओं में कर्मचारी द्वारा हड़ताल पर यह रोक लगाता है। साथ ही सरकारी विभागों, सरकारी निगमों और विकास प्राधिकरणों के द्वारा भी हड़ताल करने पर यह प्रतिबंध लगाता है। अगला टॉपिक है राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम। ये क्या है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने उन व्यक्तियों पर राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम और गैंगस्टर अधिनियम लागू करेगी जो आवश्यक दवाओं, ऑक्सीजन, कोविड के उपचार हेतु आवश्यक वस्तुओं को यहाँ पर छुपाए हुए हैं। अगला टॉपिक है ई पंचायत पुरस्कार 2021। उत्तर प्रदेश सरकार ने श्रेणी एक में पहले स्थान पर यहाँ पर ई पंचायत पुरस्कार इसके तहत उत्तर प्रदेश सरकार को मिला है। इसके बाद असम और छत्तीसगढ़ को दूसरा और उड़ीसा और तमिलनाडु को यहाँ पर तीसरे स्थान पर रहे। या ग्राम पंचायतों का कामकाज और उस पर नजर रखने के लिए किए गए प्रौद्योगिकी के प्रयोग को लेकर ई पंचायत पुरस्कार यहाँ पर प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 10 मार्च 2021 को सूचित किया कि 26,000 करोड़ रुपए की अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना को लागू किया जाएगा। इसे बुंदेलखंड क्षेत्र में हमीरपुर, बांदा, बांदा महोबा के किसानों के लिए यहाँ पर सिंचाई और अन्य प्रकार की सुविधाएं यहाँ पर इनके द्वारा प्रदत्त होंगी। नेक्स्ट है देसिकन भवन। ये क्या है? 6 मार्च 2021 को आईसीएमआर, एनजेआईएल और ओएमडी ने आगरा में नए अनुसंधान देशकन भवन का यहाँ पे उद्घाटन किया। इसके माध्यम से पशु रोग, कोविड नाइन्टीन के निदान और संपूर्ण जीनोम अनुक्रमण इत्यादि के क्षेत्र में यहाँ पे अनुसंधान और कार्य किए जाएंगे।
अगला टॉपिक, काला नमक चावल महोत्सव। उत्तर प्रदेश सरकार ने 13 मार्च 2021 में सिद्धार्थनगर जिले में तीन दिवसीय काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन किया। इस क्षेत्र में उगाया जाने वाला चावल काला नमक चावल जो है कुछ जिलों का एक जिला एक उत्पाद कार्यक्रम के अंतर्गत अपनाया गया एक या उत्पादित किया जाने वाला एक प्रोडक्ट भी है। अगला टॉपिक है सहनाई उत्सव। यह आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक भाग के रूप में इक्कीस मार्च 2021 को बीएचयू परिसर में यहाँ पर तीन दिवसीय सहनाई उत्सव का आयोजन किया गया। इसे संगीत नाटक अकादमी व बीएचयू के संगीत और प्रदर्शन कला संकाय के द्वारा भारत के आ, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की जयंती पर इसे आयोजित किया गया। अगला टॉपिक है पीएसी महिला बटालियंस को लेकर। तो यूपी में यहाँ पर देखिए पीएसी महिला बटालियन को निर्मित किया गया है। कहाँ कहाँ पे किन किन क्षेत्रों में रहेंगी और इनका नाम क्या है। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने महिला योद्धाओं के नाम पर तीन यहाँ पर पीएसी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा की है। इनमें रानी लक्ष्मीबाई, रानी अवंतीबाई लोधी और उदया देवी के नाम पर बदायूं, लखनऊ और गोरखपुर में इन्हें स्थापित किया जाएगा। तो तीन नाम हैं और तीन अलग अलग क्षेत्रों में इन तीन पीएसी यहाँ पे बटालियंस को स्थापित किया जाएगा। अगला है यूपीएफपीओ शक्ति पोर्टल। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किसान कल्याण के एक हिस्से के रूप में इसे लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य किसानों को ज़मीनी स्तर पर लाभान्वित करना, किसान उत्पादन संगठनों के पोर्टल में किसानों, उत्पादक संगठनों और किसान कल्याण के स्तर पर लाभान्वित करने के साथ साथ व्यापारियों को, कृषि और अन्य संबंधित विभागों को एक मंच यहाँ पर इस पोर्टल के माध्यम से प्रदान करना, जहाँ पर वो आपस में मिल करके इन मुद्दों पर चर्चा कर सकें, व्यापार कर सकें और अन्य प्रकार की प्रक्रियाओं का संपादन कर सकें, एक दूसरे के साथ जुड़ सकें। अगला है केला महोत्सव। 22-23 मार्च 2021 में उत्तर प्रदेश सरकार ने कुशीनगर में आयोजित इसे किया है, जिसमें 35 किसानों और उद्यमियों ने इसमें भागीदारी की। यह एक जिला एक उत्पाद के रूप में केले के शामिल होने के पश्चात प्रसंस्करण में 500 लोगों को यहाँ पर इसके माध्यम से रोजगार भी यहाँ पर प्रदत्त हुआ है। अगली योजना है ग्राम उजाला योजना। ग्राम उजाला योजना क्या है? 24 मार्च 2021 को वाराणसी में प्रति बल्ब सॉरी 24 मार्च 2021 को वाराणसी में इसे प्रारंभ किया गया। कंपनी का नाम यहाँ पे ध्यान रखिएगा CESL। इस कंपनी के द्वारा वाराणसी के ग्रामीण इलाकों में उच्च गुणवत्ता वाले एलईडी बल्ब के लिए प्रति बल्ब दस रुपए का यहाँ पर वितरण किया जाएगा। कितना? दस रुपए प्रति बल्ब यहाँ पर वाराणसी के जिलों में यहाँ पर गांव के लोगों और इन लोगों को यहाँ पर इसमें वितरित किया जा रहा है ताकि एलईडी बल्ब को यहाँ पे लगाया जा सके। और इसके साथ ही साथ देखिए पहले चरण के तहत पांच जिले में डेढ़ करोड़ एलईडी बल्बों को यहाँ पर वितरण किया जाएगा और इसके माध्यम से एक तरफ ऊर्जा के संरक्षण को बढ़ावा देना है, एलईडी के उपयोग को बढ़ावा देना है और साथ ही साथ देखा जाए तो पर्यावरण संरक्षण को भी यहाँ पर इसका लाभ मिलेगा। अंतिम टॉपिक एक और यहाँ पर जाते जाते देख लेते हैं, पुलिस आयुक्तालय। ठीक है, तो जिसे आपने न्यूज़पेपर में लगातार एक चर्चा का विषय सुना होगा कि कमिश्नरेट प्रणाली। तो यूपी में देखिए कई सारे जिलों में अब कमिश्नरेट प्रणाली के तहत इन्हें यहाँ पे लागू किया जा रहा है और ऐसा ही यहाँ पर यूपी में देखा जाए तो कानपुर, वाराणसी, लखनऊ और नोएडा में यहाँ पर कमिश्नरेट कमिश्नरेट प्रणाली को लागू कर दिया गया है। साथ ही साथ गाजियाबाद में भी इस तरह की प्रणाली और गाजियाबाद और मेरठ को भी इसके अंतर्गत लाने के यहाँ पर प्रयास किया गया है। इसके बारे में भी चर्चा यहाँ पर शुरू की गई है। पुलिस कमिश्नरेट प्रणाली जो होती है इसके तहत यहाँ पे जो पुलिस अधिकारी हैं उन्हें एक मजिस्ट्रेट पावर की यहाँ पे शक्ति प्रदान की जाती है और उसके माध्यम से यहाँ पर उनको उसके साथ साथ सभी प्रकार की कानून व्यवस्था और अन्य प्रकार की विशेष शक्तियाँ इनको प्रदत्त की जाती हैं। तो आज हमने यहाँ पर देखिए पढ़ना जो शुरू किया था, मैं आपको बता दूं, हमने अप्रैल 2022 से यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य विशेष के घटनाक्रम को, समसामयिक घटनाक्रम को पढ़ना शुरू किया गया था। और यहाँ पर अगर आपने देखा होगा, ध्यान से सुना होगा, तो मार्च तक के घटनाक्रम बाई डेट मैंने पढ़ाया है। तो यहाँ पे देखिए मार्च तक के यहाँ पे घटनाक्रम, मार्च 2021 के घटनाक्रम को, ठीक है, हमने कवर किया है। टोटल आप मंथ वाइज अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मार्च 2021 का देखिए तो 12 में से सिर्फ दो महीने था, जनवरी फरवरी हटा दिए, 10 महीने आपको यहाँ पर मिल गए पिछले साल के, और जनवरी से अप्रैल तक चार महीने इस वर्ष के। टोटल 14 महीने का करंट अफेयर्स आपको यहाँ पर दे दिया गया है। इसको अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा, जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी कहा था, पढ़ अच्छे से लीजिएगा, रिवाइज अच्छे से कर लीजिएगा। रिवाइज करने के अपने दोनों तरीके हैं, चाहे आप इस वीडियो को मल्टीपल टाइम सुन लीजिए, फास्ट फॉरवर्ड मोड पे भी सुन सकते हैं, या फिर आप इसे एक प्रॉपर नोट्स बना लेंगे तो वहाँ पर अपने स्तर पे आप इसका तीव्र गति से रिवीजन कर सकते हैं। वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा, आप इस वीडियो को एक बार अगर देख चुके होंगे तो आपको पता होगा इसमें काफ़ी सारा कंटेंट आपको दिया गया है, हर तरीके के इंपॉर्टेंट घटनाक्रम को यहाँ पर जोड़ा गया है, जो क्वेश्चंस के रूप में पूछे जा सकते हैं उनको भी यहाँ पर आपको बताया गया है बीच बीच में, और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ही यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। UPPSC के लिहाज से पढ़ाया गया है जो कि यहाँ पर वन लाइनर के रूप में पूछे जा सकते हैं, इसलिए UPPSC या आने वाले एग्जाम, चाहे RO ARO हैं या अदर कोई यूपी स्टेट का एग्जाम है, तो उसके लिए भी आप इस वीडियो को यहाँ पर देख सकते हैं।
तो इस वीडियो के माध्यम से जो भी इंपॉर्टेंट विषय वस्तु थी समसामयिक घटनाक्रम से उत्तर प्रदेश से रिलेटेड सारी चीज़ों को वेल प्लान्ड और अच्छे से यहाँ पर आपको पढ़ाया गया है। I hope आप यहाँ पर वीडियो को अच्छे से देखेंगे और इसका लाभ उठाएंगे। तो आज के लिए यहाँ पर इतना ही। एग्जाम से पहले अच्छे से तैयारी करिए, समय यहाँ पे कम है तो रिवीजन ही सिर्फ का आपका आधार है आपकी सफलता का। जितना समय मिलता है सिर्फ रिवीजन करिए, निगेटिविटी से दूर रहिए और अपने लक्ष्य को देखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा समय सिर्फ अपने रिवीजन पर यहाँ पर दीजिएगा। एग्जाम से जस्ट पहले कुछ समय तक आराम करें, बाकी सब यहाँ पर मेहनत पर अपने भरोसा रखें। जो चीज़ आप पढ़ रहे हैं वो आपके एग्जाम के लिए सबसे सही चीज़ है, तो टाइम का सदुपयोग करिए। Thank you so much आज के लिए एंड गुड लक।